नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं HD News. राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को आज सुबह सुबह Hajipur के कोर्ट में पेश होना पड़ा। आपको बता दें कि यह जो उन पर कार्रवाई चल रही है वो 2015 में हुए आचार संहिता का उल्लंघन की वजह से चल रही है। 2015 में लालू यादव ने एक अपना बयान एक सभा को संबोधित करते हुए आपत्तिजनक बात कही थी। उन्होंने फॉरवर्ड कास्ट के ऊपर कुछ कहा था जिसकी वजह से उनके ऊपर कार्रवाई हुई थी। क्या है पूरा मामला, जानिए विस्तार से। 27 सितंबर 2015 को बिहार विधानसभा चुनाव में लालू प्रसाद ने राघोपुर विधानसभा की चुनावी सभा को संबोधित करते हुए आपत्तिजनक बातें कही थी। तब उनके खिलाफ आचार संहिता उल्लंघन का मामला दर्ज किया गया था। लालू यादव ने जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया था। लालू अपने छोटे बेटे तेजस्वी के लिए चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने फॉरवर्ड के खिलाफ लड़ाई लड़ने की बात कही थी। इस मामले में तत्कालीन सदर सर्किल इंस्पेक्टर ने 29 सितंबर को वीडियो फुटेज के आचार संहिता उल्लंघन का मामला गंगा ब्रिज थाना में दर्ज कराया था। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव को हाल ही में पलामू केस में जमानत मिली, जहां पर उनके ऊपर फाइन लगाया गया 6000 रुपए का। आपको बता दें कि वो केस था जब एक चुनाव के समय उन्होंने अपना हेलीकॉप्टर निर्धारित स्थल के जगह जहां पर सभा को संबोधित करना था वहीं उतार दिया था, जिसके वजह से उन पर ये केस दर्ज किया गया था। आपको बता दें कि जब Hajipur में लालू यादव पहुंचे, वहां पर उन्होंने अपना बयान दर्ज किया। उसके बाद वो कोर्ट से बाहर निकले, जब उन्होंने सबको बताया कि उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है। आपको बता दें जब लालू प्रसाद यादव कोर्ट पहुंचे थे तो वहां उनके समर्थक भी मौजूद थे जो उनके नाम के नारे लगा रहे थे। लालू प्रसाद यादव की जो तबीयत है वो कुछ नासाज है क्योंकि वो किडनी की बीमारी से पीड़ित है। सीबीआई कोर्ट की तरफ से उनका पासपोर्ट रिलीज कर दिया गया है। इसका मतलब कि वो बहुत जल्द ही सिंगापुर जाकर अपना बीमारी का इलाज करवा सकते हैं, यानी किडनी ट्रांसप्लांट करवा सकते हैं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए बने रहिए The HD News के साथ।